Hey guys, welcome back to the video. And यहाँ पे साइड में आपको एक डेटा दिख रहा होगा। ये डेटा क्या है बताता हूँ मैं। अगर आप इसके अंदर फंड्स देखेंगे तो नाइन फंड्स के स्कीम्स के नेम लिखे हुए हैं एएमसी के, और ये नौ के नौ स्मॉल कैप फंड्स हैं इन एएमसीज के जिनके नाम लिखे हुए हैं। एक्सिस और एचएसबीसी नहीं है क्योंकि वो दोनों की जो स्मॉल कैप फंड्स हैं उनके टेन इयर्स कंप्लीट होने में कुछ मंथ्स अभी बाकी है। एक्सिस में दो चार मंथ्स एंड एचएसबीसी में आठ दस मंथ्स बाकी, इसलिए वो यहाँ पे नहीं है। ये जो सारे स्मॉल कैप फंड्स हैं ये ऐसे स्मॉल कैप फंड्स हैं जो अभी भी है मार्केट में अवेलेबल एंड आज से दस साल पहले भी मार्केट में अवेलेबल थे। दस साल पहले भी कोई इनके अंदर इन्वेस्ट कर सकता था और आज भी कोई इनके अंदर इन्वेस्ट कर सकता है। तो यहाँ पे जो डेटा है अगर आप देखोगे, हमने जानने की कोशिश की है कि अगर किसी ने एक मुश्त दस लाख रुपए 2013 के टाइम में इन्वेस्ट कर दिए होते इन फंड्स के अंदर, इनमें से किसी भी फंड के अंदर, तो कम से कम कितना पैसा उसका बनता और ज़्यादा से ज़्यादा कितना पैसा बनता इन पीछे के 10 सालों में, उसको हम यहाँ पे समझने की कोशिश कर रहे हैं। जो रिटर्न्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, रिटर्न्स भी लिखे हुए हैं, वो आज के डेट में अगर आप चेक करते हो तो इन फंड्स के रिटर्न्स हैं। आज से पाँच दस दिन बाद चेक करोगे तो थोड़े से चेंज हो जाएंगे, आज से पाँच दस दिन पहले चेंज, मतलब रिटर्न्स डेली चेंज होते रहते हैं, ये आपको पता है। लेकिन अप्रॉक्स अभी यही एग्जैक्ट रिटर्न ये फंड्स दे रहे हैं, मतलब पास्ट टेन ईयर्स में यही दिए हैं। तो यहाँ पे अगर आप इस डेटा पे थोड़ा सा गौर करोगे तो लास्ट टेन ईयर्स में निपॉन ने सबसे ज़्यादा रिटर्न्स बना के दिए हैं। लास्ट टेन मतलब दस साल पहले किसी ने निपॉन स्मॉल कैप फंड जो उस टाइम पे रिलायंस हुआ करता था, उसमें अगर पैसा डाला होता दस लाख रुपए, तो अभी उसका पैसा वन करोड़ फोर्टी लैक्स के अप्रॉक्स हो जाता है, एक करोड़ सैंतीस लाख टू बी एग्जैक्ट। एक करोड़ सैंतीस लाख तो एक चालीस मान ही सकते हैं। तो यहाँ पे जो पैसा है वो कितना हो गया, चौदह गुना पैसा हो गया दस सालों में। एक स्मॉल कैप फंड ने दस साल में चौदह गुना पैसा कर दिया है एंड थर्टी परसेंट का अभी रिटर्न दे रहा है। तो स्मॉल कैप फंड्स अब ऐसा नहीं कि अगले दस साल में भी यही देगा, लेकिन हो सकता है कोई ना कोई फंड निकल के आए जो अगले दस साल में भी तीस परसेंट को टच कर दे। तो यहाँ पे ये हमें समझने को मिलता है कि ये पॉसिबल है। यहाँ पे पॉसिबिलिटी की बात हो रही कि क्या ये चीज़ पॉसिबल है या नहीं, तो ये पॉसिबल है, मिलेगा ही इसकी गारंटी नहीं है, लेकिन पॉसिबल जरूर है, किसी ना किसी को जरूर मिलेगा अगले दस साल में भी। एसबीआई की अगर बात करते हैं तो अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न है, एक करोड़ अट्ठारह लाख रुपया बन चुका है पिछले दस सालों में, दस लाख बस इन्वेस्ट किया हुआ, तो लगभग कितना हो गया, ग्यारह गुना, बारह गुना कह सकते हैं, एक अठारह हो गया तो बारह गुना बन गया पैसा। तो मैक्सिमम जो पैसा बना है वो बना है चौदह गुना।
एच डी एफ सी की बात करते हैं तो 22% का रिटर्न है और 73 लैक्स हो चुके हैं, तो 7 टाइम्स पैसा कर दिया है H D F C small cap fund ने। वहीं पे डी एस पी की बात करते हैं 26% का रिटर्न है और लगभग पूरा 1 करोड़ के आसपास है, तो 10x कर दिया इसने पैसे को। इसके बाद कोटक की बारी आती है, बहुत क्रिटिसाइज करते रहते हैं कोटक स्मॉल कैप फंड्स को, खासकर मेरे व्यूअर्स कमेंट से भरा ही रहता है कि कोटक अच्छा नहीं कर रहा है। कोटक स्मॉल कैप फंड ने 24% का रिटर्न दिया है एंड अराउंड 86 लैक्स रुपीज़ का है, तो लगभग 8.5 गुना के आसपास पैसा इसने 10 साल में पिछले किया है। तो उतना भी बुरा फंड नहीं है जितना आप लोग इसको समझते हो, मिसजज करते हो। इसके बाद बात आती है आईसीआईसीआई की, तो 19% का रिटर्न है, 57 लैक्स के अप्रॉक्स कर दिया है, तो लगभग कह सकते हो 5.5 गुना से थोड़ा सा ज़्यादा, 6 गुना के आसपास तक पैसे को पहुंचा दिया है आईसीआईसीआई ने लास्ट 10 इयर्स में। देन बात आती है फ्रैंकलिन की, 23% का रिटर्न है, लगभग 80 लैक्स है, तो 8 गुना कर दिया है। ABSL 19% अगेन 5.5 गुना के आसपास। सुंदरम 22% 73 लैक्स, तो यहाँ भी 7 गुना से ज़्यादा कर दिया है। तो ये डेटा जब हम देखते हैं तो हमें क्या समझ में आता है कि अगर हम स्मॉल कैप फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मिनिमम, मिनिमम अगर सबसे बेकार जिसने परफॉर्म किया लास्ट 10 इयर्स में, एवरेज भी छोड़ दो, सबसे बढ़िया वाला भी छोड़ दो, सबसे बेकार जिस फंड ने परफॉर्म किया है उसने पिछले 10 सालों में पैसा को 5.5 गुना से ज़्यादा कर दिया है। और ऐसे फंड्स की संख्या 9 फंड में बस 2 है जिसने सबसे बेकार परफॉर्म किया है। 9 फंड में से 2 फंड्स ने 20% से नीचे का रिटर्न्स दिया है, 4 फंड्स ने 20% से 25% के बीच का रिटर्न्स दिया है एंड 3 फंड्स जो यहाँ पे निकल के आते हैं उन्होंने 25% से भी ऊपर का रिटर्न दिया है। और इसीलिए लास्ट 10 इयर्स का अभी अगर आप स्मॉल कैप फंड्स का एवरेज रिटर्न्स देखते हो, मतलब स्मॉल कैप कैटेगरी का एवरेज रिटर्न, तो क्योंकि यही 10 फंड होंगे उसके अंदर में अभी 26 स्मॉल कैप फंड्स है, लेकिन उस टाइम पे सिर्फ 10 ही थे, मतलब 9 ही थे। तो इन 9 फंड्स का एवरेज रिटर्न निकल के आएगा और आपको 20% से ऊपर एवरेज रिटर्न देखने को मिल जाता है। देखो, हमारी एक्सपेक्टेशन कभी भी इतनी हाई नहीं होनी चाहिए, ठीक है। हमारी तो एक्सपेक्टेशन बस 17% 18% ही हम मान के चल रहे हैं, लेकिन ये सब भी पॉसिबल है। पॉसिबिलिटी की ऐसा नहीं है कि एकदम हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ये चीज़ भी है। अगर आप 3-4 स्मॉल कैप फंड्स के अंदर इन्वेस्ट करते हो फॉर द नेक्स्ट 20 ईयर्स, हो सकता है उसमें से एक स्मॉल कैप निकल के आ जाए जो 25% प्लस के रिटर्न्स दे दे।
हम नहीं मान रहे, हमें एक्सपेक्टेशन नहीं है उसकी, लेकिन हो सकता है ऐसा हो जाए तो वो तो हमारे लिए बोनस पॉइंट, पॉजिटिव पॉइंट की तरह हो जाएगा। तो ये चीज़ है मैं जो आपको समझाना चाहता हूँ। यही आप जाकर चेक करोगे किसी लार्ज कैप फंड का रिटर्न, किसी इंडेक्स लार्ज कैप फंड का रिटर्न या किसी फ्लेक्सी कैप फंड का रिटर्न, तो एक दो फंड्स निकल के आएंगे उसमें से जो कि 17-18% तक भी टच करेंगे लास्ट 10 इयर्स में, और यहाँ पे 30% तक ये टच कर चुके हैं जो कि आपके सामने है। नहीं बिलीव होता मत करो, जाकर खुद से एक बार देख लो सारे फंड्स के रिटर्न्स, आपको खुद समझ में आ जाएंगे। और इसमें से, अ, नौ साढ़े नौ साल हो चुके हैं एच एस बी सी और एक्सिस का, जिनको मैंने निकाल दिया है। H S B C twenty two percent नौ साढ़े नौ साल में, और एक्सिस लगभग 10 साल में 2-3 महीने ही कम है, 25% उसका भी रिटर्न है। तो ये दो स्मॉल कैप भी आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। प्रॉपर 10 नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पे इनको नहीं रखा है। तो ये चीज़ें आपको जानकारी। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि पास्ट रिटर्न के, पास्ट में रिटर्न के बेसिस पे ये नहीं कह रहा कि आप एकदम दिमाग में बिठा लो कि मुझे भी अगले 10 साल में, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये चीज़ें पॉसिबल है, ये चीज़ लास्ट 10 इयर्स में हो चुकी है तो आगे भी हो सकती है, गारंटेड हो जाएगी। कोई भगवान थोड़े ना हो, ना आप भगवान हो, कोई नहीं जानता आगे क्या होगा, लेकिन पास्ट में अगर ये चीज़ हो चुकी है तो कैपेबिलिटी है कि आगे भी हो सकती है, एकदम नहीं ही होगा ये चीज़ नहीं है। ये समझने वाली बात मैं इस वीडियो में आपको बताना चाहता हूँ। अभी से कुछ टाइम पहले तक इन फंड्स के रिटर्न्स, मतलब पिछला जो 1.5 साल गया है उसमें, मतलब अभी से पीछे एक क्वार्टर छोड़ दे तो उससे पीछे का जो 1.5 साल है उसमें इन फंड्स का रिटर्न्स बहुत ख़राब था। उस टाइम पे भी मैं अपनी वर्ड के साथ बना हुआ था कि इन्वेस्ट करो स्मॉल कैप में, रैली आएगी तो अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे, जो कि अभी दिख रहा है। उससे पहले एक डेढ़ साल में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बने थे। तो रिटेल इन्वेस्टर को थोड़े समय के लिए अच्छे रिटर्न्स मिल जाते हैं, वो खुश हो जाता है, फिर थोड़े समय के लिए बुरे रिटर्न्स मिलते हैं, बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है। लाइक कमेंट्स पे तो मैं वीडियो भी बनाता हूँ, और आप अगर थोड़े से भी कमेंट्स देखते होंगे पास्ट के एक क्वार्टर पहले से के कमेंट्स, मैं इतने समय से इन्वेस्ट कर रहा हूँ रिटर्न ही नहीं मिल रहा, मैं इतने समय से इन्वेस्ट कर रहा हूँ इतना बेकार, इतना डीमोटिवेटिंग कमेंट्स करते थे, जबकि सारे के सारे वैसे इन्वेस्टर्स थे जो कि 6 महीना 1 साल से मार्केट में आए थे, लेकिन उतने टाइम में ही परेशान थे। तो देखो ये चीज़ें साइकिल की तरह होती है। देखो लॉन्ग टर्म में कितना बढ़िया रिटर्न मिला है सबको, और शॉर्ट टर्म में देखने जाओगे तो वही होगा, एक साल में आपको बहुत बढ़िया दिखेगा, कभी एक साल में बहुत ख़राब दिखेगा। लेकिन यही जब कैलकुलेट होके लॉन्ग टर्म एक वाइडर व्यू में आप देखते हो तो आपको भयानक सा ज़बरदस्त सा रिटर्न देखने को मिलता है। तो हमेशा आपको वाइडर एक अप्रोच रखना चाहिए, लॉन्गर अप्रोच रखना चाहिए, और लॉन्गर व्यू रख के जब आप देखोगे तो आप अच्छे से इन चीज़ों को समझ पाओगे। और बस यही चीज़ है, समझो और उसके अकॉर्डिंग इन्वेस्ट करो, नहीं तो जहां आप 10 लाख का 1 करोड़ बना सकते हो वहां आप 10 लाख का 20-25 लाख भी नहीं बना पाओगे 10 इयर्स में। तो ये चीज़।